Hello friends, मेरा नाम है अजीत और आप सभी का स्वागत है Ajit Autohub पर। और आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं insurance के बारे में, कार्स की insurance, बाइक्स की insurance, इनके बारे में बात करने वाले हैं। कितने टाइप की insurance होती है तो इनके बारे में बात करेंगे। दो टाइप की insurance होती है, थर्ड पार्टी और कॉम्प्रिहेंसिव। तो पहले हम थर्ड पार्टी को समझते हैं कि थर्ड पार्टी insurance क्या होता है। थर्ड पार्टी insurance जो होता है वो आपकी चालान से बचाने के लिए होता है। सिर्फ आपका उसमें आप चालान से बचेंगे, आपका चालान नहीं कर सकता, क्योंकि आपको insurance कराना तो मैंडेटरी ही है, बाइक हो, कार हो या कुछ भी हो आपका। अगर आप रोड पे गाड़ी चलाना चाहते हैं तो आपको थर्ड पार्टी insurance कराना ही पड़ेगा। सबसे सस्ती होती है, ज़्यादातर लोग उसे चालान से बचने के लिए ही कराते हैं। लेकिन थर्ड पार्टी insurance में क्या चीज़ें कवर होती हैं, क्या चीज़ें कवर नहीं होती। थर्ड पार्टी insurance जो होती है सिर्फ आपको चालान से बचाती है। थर्ड पार्टी insurance में अगर आपकी गाड़ी चोरी हो जाती है या तो उसका क्लेम बिल्कुल भी नहीं मिलता है, कुछ भी क्लेम नहीं मिलता है। गाड़ी से कोई सामने वाले की गाड़ी डैमेज हो जाती है तो उस केस में सामने वाले की कार कवर है बट आपकी कार कवर नहीं है, उस केस में आपको कोई भी क्लेम नहीं मिलेगा। और अगर आपने कॉम्प्रिहेंसिव insurance कराया होता है तो उसमें पहले तो आईडीवी वैल्यू आ जाती है जो कि थर्ड पार्टी में नहीं आती है, कॉम्प्रिहेंसिव में आती है। अगर आईडीवी वैल्यू है आपके insurance में तो समझ जाइए आपकी कार थर्ड पार्टी तो नहीं है, तो कॉम्प्रिहेंसिव में आपके आईडीवी वैल्यू आ जाता है। अगर आपने कॉम्प्रिहेंसिव insurance करवाया हुआ है तो उस केस में अगर आपकी कार हिट होती है तो उस केस में थर्ड पार्टी भी कवर रहता है और आपकी कार भी कवर है। तो उस केस में जो भी आरएफ कॉस्ट बनेगा, डैमेज का कॉस्ट बनेगा, मान लो चालीस हज़ार रुपये गाड़ी का कॉस्ट बनता है डैमेज का, तो उस केस में फिफ्टी परसेंट आपको पे करना है और फिफ्टी परसेंट जो है कंपनी पे करेगी उस केस में, कॉम्प्रिहेंसिव insurance में। अगर आपने उसमें एड ऑन लिया हुआ है ज़ीरो डेप्रिसिएशन करके एक एड ऑन आता है, अगर वो एड ऑन आपने ऐड कराया हुआ है उसमें वो कवर है, तो उस केस में सिर्फ आपको फाइल चार्ज पे करना है, चाहे उसका डैमेज कॉस्ट उसका बीस हज़ार हो, तीस हज़ार हो, पचास हज़ार हो, सारा का सारा insurance कंपनी पे करेगी। जब भी हम कॉम्प्रिहेंसिव insurance कराते हैं तो उसमें कुछ एड ऑन्स भी हमें ले लेने चाहिए, जैसे कि ज़ीरो डेप्रिसिएशन। ज़ीरो डेप्रिसिएशन कई नाम से आता है, nil depreciation, depreciation cover, waiver, ऐसे करके आते हैं। तो इनमें से कुछ भी लिखा हो या बम्पर टू बम्पर कवर, तो वो ज़ीरो डेप ही है, उसका मतलब ज़ीरो डेप ही है। Zero dep cover, R S A road side assistance, इसमें आपको क्या है कि आपकी कार अगर कहीं पे ख़राब हो जाती है, फ्यूल फ्यूल कम हो जाता है, बैटरी का इशू आ जाता है या आपकी आपका टायर बस्ट हो जाता है, तो इस केस में क्या होता है, आर एस ए में आपको हेल्प मिलती है। चाहे आपका टायर बस्ट हो चुका हो, बैटरी इशू हो या पेट्रोल ख़त्म हो गया हो, तो इन केस में आपको हेल्प करते हैं वो वहाँ पे। तो आर एस ए से आपको ये हेल्प मिल जाती है। और एक एड ऑन और है इंजन प्रोटेक्शन, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वो आप जब भी नई गाड़ी ले रहे हो तो वो ज़रूर करवाएँ ज़ीरो डेप के साथ में। आपकी गाड़ी कभी फ्लडेड हो जाए या बरसात में उसमें इंजन में पानी चला जाए तो क्या रहेगा कि उसमें आपको कवर रहेगा। अब बात करते हैं, जब भी हम insurance रिन्यूअल कराते हैं, मान लीजिए आपने नई गाड़ी ली, एक साल हो गया, कोई भी क्लेम नहीं लिया है, अगले साल आप रिन्यू करवा रहे हैं कार को, तो आपको उस केस में एनसीबी भी मिलता है, नो क्लेम बोनस। अगर आप रिन्यू करवाते हैं और आपका एनसीबी हो जाता है ट्वेंटी परसेंट, तो आपको जो ओडी होता है उसमें आपको ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट मिल जाता है। insurance कंपनियां डेप्रिसिएशन कैसे लगाती हैं? आपने नई कार ली है, आपकी गाड़ी को एक साल हो चुका है, आप insurance रिन्यू कराना चाह रहे हैं, तो आपकी गाड़ी का जो डेप्रिसिएशन लगेगा वो 10 से 15 परसेंट का डेप्रिसिएशन लगता है और फिर नेक्स्ट ईयर, उससे नेक्स्ट ईयर 10-10 परसेंट का डेप्रिसिएशन लगता है। ऐसे ऐसे डेप्रिसिएशन आपका लगता जाएगा, जैसे जैसे ईयर बढ़ते जाएंगे 10-10 परसेंट का डेप्रिसिएशन लगता जाएगा। तो ये ऐसे डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करते हैं और उस तरीके से आईडीवी वैल्यू आती है आपकी। तो वीडियो को समराइज़ कर लेते हैं। insurance दो टाइप की होती है, थर्ड पार्टी और कॉम्प्रिहेंसिव। थर्ड पार्टी insurance जो होती है सिर्फ आपको चालान से बचाती है। थर्ड पार्टी insurance में अगर आपकी गाड़ी चोरी हो जाती है या तो उसका क्लेम बिल्कुल भी नहीं मिलता है, कुछ भी क्लेम नहीं मिलता। आपका थर्ड पार्टी insurance है, आपकी गाड़ी से कोई सामने वाले की गाड़ी डैमेज हो जाती है तो उस केस में सामने वाले की कार कवर है बट आपकी कार कवर नहीं है, उस केस में आपको कोई भी क्लेम नहीं मिलेगा। तो अगर आपने कॉम्प्रिहेंसिव insurance करवाया हुआ है तो उस केस में अगर आपकी कार हिट होती है तो उस केस में थर्ड पार्टी भी कवर रहता है और आपकी कार भी कवर है। तो उस केस में जो भी आरएफ कॉस्ट बनेगा, डैमेज का कॉस्ट बनेगा, मान लो चालीस हज़ार रुपये गाड़ी का कॉस्ट बनता है डैमेज का, तो उस केस में फिफ्टी परसेंट आपको पे करना है और फिफ्टी परसेंट जो है कंपनी पे करेगी उस केस में कॉम्प्रिहेंसिव insurance में। अगर आपने उसमें एड ऑन लिया हुआ है ज़ीरो डेप्रिसिएशन करके एक एड ऑन आता है, अगर वो एड ऑन आपने ऐड कराया हुआ है उसमें वो कवर है, तो उस केस में सिर्फ आपको फाइल चार्ज पे करना है, चाहे उसका डैमेज कॉस्ट उसका बीस हज़ार हो, तीस हज़ार हो, पचास हज़ार हो, सारा का सारा insurance कंपनी पे करेगी। Zero dep insurance, zero dep insurance सिर्फ पाँच साल के लिए होता है। कुछ कंपनियां करती हैं पाँच साल के बाद भी करती हैं, मगर मोस्टली कंपनियां जो है पाँच साल तक ही ज़ीरो डेप करती हैं। मैंने आपको एनसीबी के बारे में बताया था, अगर आप क्लेम नहीं लेते हैं उस साल में तो उस एनसीबी के बदले में आपको थोड़ा सा डिस्काउंट मिल जाता है एनसीबी के बेस पे अगर आप क्लेम नहीं लेते हैं। एवरी ईयर अगर आप हर साल नहीं लेते तो हर साल आपका एनसीबी भी बढ़ता रहेगा, बीस, पच्चीस, तीस, चालीस, पचास, मैक्सिमम पचास तक होता है नो क्लेम बोनस, आपको वो डिस्काउंट मिल जाता है अगर आप क्लेम नहीं लेते हैं तो।